न्यूस एटीन इंडिया बकाइदा बहुत सीचा है और उसे आगे बढ़ाया है लेकिन तौकिर साथ इस वक्ट जो आप कर रहे हैं वो हिंदुस्तान के आईन के मताबिक नहीं कर रहे हैं आप जो कर रहे हैं वो भड़काने का काम कर रहे हैं आप पर यह आरोब भी लग रहे हैं और इसलिए बहुत जरूरी है कि आप से एकदम सीधे तौर पर बात हो जाए। आप ये कहते हैं कि अब हम बुल्डोजर को बरदाश्ट नहीं करेंगे। आप ये कहते हैं कि UCC तो पहले से चला आ रहा है। आप ये कहते हैं कि हलदवानी में जो हुआ है वो ठीक नहीं है और इसी लिए आप गिरफतारी देना चाहते हैं इन फाक्ट हिरासत में ले लिया गया है आपको। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि आप लोग को तो आप मानने की बात ही नहीं कह रहे हैं चोड़ दीजिए आप हिंदुस्तान के आयन को एक सेकिंड के लिए साइड में रख लीजिए जिसे रखा नहीं जा सकता है इसको सेंटर में ही रखना है लेकिन चुकि आप इतने जमीन पर मस्जिद को खड़ा कर सकते हैं या किसी की जमीन को कबजा सकते हैं क्योंकि मुझे ये पता है कि हुजूर सलल्लाव वाले वसल्म ये सिखा कर गए हैं इसलाम को मानने वालों को कि अगर तुमने किसी की कोई चीज़ को कबजाया तो इतना भारी पड़ेगा कि आप किसी पर कबजा नहीं कर सकते हैं अगर हिंदुस्तान का कानून ये कह रहा है कि आपने वो जमीन कबजाई है अगर हिंदुस्तान की कोट इस बात को मान रही है आप स्टे लगवाना चाहते हैं और उस पर स्टे नहीं लगा रही है तो आप समझ जाईए ना कि वो सरका कि जमीन है और उस जमीन पर आप अपना मालिकाना हक नहीं छोड़ सकते हैं और अगर आप मालिक नहीं है या उसका वख्व नहीं हुआ है तो आप उस जमीन पर मस्जद नहीं बना सकते हैं आप वहां पर मदर्सा जब सरकार ने कह दिया है जब कानून लागू हो गया है कि को चल गया हो या एक पर बुल्डोजर चल गया हो या एक पर कानूनी कारवाई हो गई हो आप से मुलाकात करने से पहले या आपको चैलेंज देने से पहले बकाइदा कुछ देर पहले मैंने मदरसा एजूकेशन बोर्ड के चैमन है मुफ्ती शमून कास्मी सहाब उनसे पूछा ये बात कि ये जो हल्दवानी में जिस मदरसे पर आक्शन लिया जाने वाला था क्योंके अभी तो सिर्फ सील किया गया अभी तो उसकी एक दिवार को चोड़ तक नहीं आई है और आप कहा रहे हैं मुसल्मान जो है अब बैठेगा नहीं अब आप अगर उसके उपर हमला करेंगे तो वो जवाब देगा ये कानून कहता है कौन सा हमला किया है नोटिस पर नोटिस चस्पा किये गये हैं इतना वक्त दिया गया कि ये साहब जो है जिनकी जमीन मलक का बाग जो जानी जाती है अब्दुलमलक इन्होंने बकाइदा अर्जी दी है कोड़ में कि इस पर स्टे लगाया जाए और कोड़ ने उस स्टे से मना कर दिया है तब जाकर वहां पर फोर्स पहुंचाएगी और पूरे लाके को सील किया गया आप मुझे ये बताइए कि उस अलाके में जो कि सर्फ और सर्फ मुस्लिम आबादी से भरा हुआ है पेट्रोल बॉंब कहां से आगा है ये कौन सा कानूनी तरीका है एक सीधा सा सवाल मैं आप से प हरते हुए उसको सपोर्ड करते हुए नहीं नजर आ सकता है आप भढ़काने का कांकॉर ये पुक्साने का का म कर रहे हैं पुलिस ने अगर कानून को साइड कर कोई काम किया हो कोई घ Sounds किया हो तो आप बताईए 2400 आप कह रहे हैं पहले सही लागू है तो फिर अगर पन्रो में आज लागू हो गई है तो आपको किस बात की दिक्कत है ग्यान वापी पर आप कह रहे हैं कि मैं जमीन देने को तयार हूँ आप मान सरोवर जो हैं लेकर आ जाईए अरे आपके एगो को थोड़ी यहां पर मसाज करने के लिए लोग बैठे हैं मान सरोवर को जब लेना वहां पर की जा सकती है क्या अल्ला उस नमाज को कुबूल करेगा बताईए कहां किस लाइन में आप मुझे समझाएंगे रही बात हल्दवानी की वहां पर सवाल प्रशासन से होना चाहिए कि पूरा इंतजाम क्यूं नहीं किया गया जब आपको पता था कि वहां से बम बरसाए जा सकते हैं गोलियां से आपके शरीर को चलनी किया जा सकता है तो फिर क्यूं पुखता इंतजाम नहीं किये गये थ अब्दुल मलिक जो मलिक का बाग जो आप सुन रहे हैं न वो इलाका अब्दुल मलिक शेर्वुड से पड़ा हुआ इंसान है बहुत सारी प्रॉपर्टी है उस शक्स की वहां पर बहुत रसूगदार आदमी है और कहा तो ये भी जाता है मेरी कुछ लोकल से वहां पर बात ह फूई है और ये कहा जाता है कि बड़ी बड़ी जमीनों में अब्दुल मलिक का इंट्रेस्ट रहता है कि तो कई तो डिस्प्यूटेट्ट भी है का और ये मामना तो लंभा चल रहा है 2007 में अब्दुल मलिक मलिक जो है वो जरूर कोड के पास गए थे और कोट ने कहा था कि यह जो भी इलाका है इस इलाके का कोई एक फाइनल कंक्लूजन निकालिए नगर निगम से कहा था वो नजूल पॉलिसी आप समझते हैं मतलब नजूल वो इलाका होता है जिसको सरकार जो है समझ दीजे ऐसे लीस पर दिया कि 100 साल के लिए 90 साल के लिए उसके बाद उसको रिन्यू किया जाता है और अगर रिन्यू नहीं किया जाता है तो फिर वो प्रॉपर्टी नगर निगम की हो जाती है वो सरकार की हो जाती है इस case में यही हुआ था उसके बाद नगर निगम ने इसको ऐसे ही छोड़ दिया अब वहाँ पर अब्दुल साहब ने क्या किया किया कि प्लॉट काड़ दिये उस जमीन पर और फिर एक एक ऐसा structure खड़ा किया जिसकी मिनार नहीं थी इस मस्जिद की मिनार नहीं थी लेकिन व भी मदर से हैं वो सब के सब registered हों और उस मताबिक चले कि वहां से पढ़ने वाला बच्चा आप समझे ना तौकीर साहब आप आप कौम को समझा सकते आपको तो लाखों लोग सुनते हैं आप इतने रसूक वाले हैं और आला हजरत से तालुक रखने वाले हैं आपकी बात को कौन ऐसा है जो ना सुनेगा लेकिन आप अच्छी बाते बताने की बजाए चुनाव आते ही अचानक पुलिटिकली आक्टिव हो गए हल्दवानी से बरेली की दूरी आपको पता है कितनी है मैं दर्शकों को बताना चाहती हूं 80 किलो मीटर 80 किलो मीटर चुनाव कितने हलाब 200 दिन से कम का वक्त बचा है और क्यों मुझे चुनाव की अभी याद आ रही है तौकीर रजा साहब का नाम सुनते ही क्यों याद आ रही है मैं मौलाना तौकीर रजा की बारे में थोड़ा सा रीसर्च करना चाहती थी इसलिए मैं कहा रही हूं कि बहुत सम्मानित व की तो तौकीर साहब ने एक पुलिटिकल पार्टी बनाई है बहुत गौर से सुनिएगा और पुलिटिकल पार्टी का नाम है इतिहाद मिल्लत काउंसल अब हुआ यह कि रजा साहब ने साथ अक्टूबर 2001 को इस पुलिटिकल पार्टी को बनाया ठीक है और बकाइदा 36,000 वोट भी इनको मिले जो मेर कैंडिडेट था ना उसे 36,000 वोट मिले दस सीटे भी जीती इस पार्टी ने फिर 2009 के जो जनरल इलेक्शन हुए थे उसमें इन्होंने कॉंग्रस को सपोर्ट किया फिर उसके बाद 2012 आया और इन्होंने समाजवादी पार्टी को सपोर्ट किया फिर उसके बाद 2014 के जो जनरल इलेक्शन हुए उसमें इन्होंने बह community है उसे अपने ही किसी बंदे को चुनना चाहिए तो फिर एक शाजल इसलाम अंसारी है जोनोंने independent candidate के तौर पर चुनाव लड़ा जब जीते तो बहुजन समाज पार्टी के साथ मिल गया और तौकी रजा साब के लिए मैं बता दू के यह जो है दोजार तेरा में जो हैंडलूम कॉर्परेशन है उसके चैमन रह चुके हैं फिर बाद में उन्होंने इस पत को ठुकरा दिया क्योंके मुजफर ना करके दंगे हो गए थे और उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी ने इसमें मुसल्मानों के साथ अन्याय किया है और इसलिए उन्होंने टाटा बाई-बाई कह दिया पेराल यह पुलिटिकल एफिलियेशन जो रहा है ना तौकी रजा साहब आपका उससे आ दूसरे तमाम इदारों को घसीत रहे और कह रहे हैं कि इन पर यकीन नहीं किया जा सकता है पर कोड़ पर तो आप यकीन करेंगे ना और अगर कोड़ पर भी यकीन नहीं करेंगे तो फिर हिंदुस्तान के नागरिक के तौर पर क्या हम आप पर यकीन कर सकते हैं यह मेरा अबादत करना जायस ठहराया गया हो वर्ना तो चुनाव है और सब को पता है कि आक्टिविजम क्यों हो रहा है नमस्कार कर्या करना तो प्तिवर्नियों है कि आक्तिव प्रेथ